वेल्कम तो हैरीज व्लॉग्स छे महने बाद मेरा आप यह ट्रेन वीडियो देखने जा रहे हो इसके बाद ऐसा वीडियो कभी बनाऊंगा यह नहीं बनाऊंगा यह मुझे यह भी नहीं पता कि इसके बाद नेक्स टाइम में ट्रेन में ट्रैवल कप करूंगा बट इस प्रेचर है minimum 7-8 degrees और वहां पर जो आपको पता ही है बैंगलार वेदर कैसा होता है तुनाष्टा आश्टा कर लिया था मैंने और सुबह सुबह जो मैं अपनी एक्साइजिस करता हूं वह भी कर ली तो मैं एक बात बताता हूं आपको कि अगर आप जिम जा रहे हों अगर आप अच्छे हथियार हुज नहीं कर रहे आप बोलूगे क्या होता है मतलब आप अच्छे वैपिण्स और अपनी बोडी को अच्छे से नौरिष नहीं कर रहे तो आप जिम जाके फाइट क्या करो दिन में दो बार मतलब एक बार पोस्ट वोक-आउट शाम को और एक बर करता है आपकी muscle building में और muscle recovery में तो जिम जाके जो भी आपकी muscles breakdown होती है उसको recover करता है यह gold way trust की seal भी है तो हम इंडियन के अंदर ना मतलब एक ही चीज आती है क्या यह सई है क्या यह सई है तो trust की seal है lab report check कर लो informed choice UK certified है यह तो बहुत मतलब trust का सवाल नहीं उठता amazon flip card का best selling product है लेने का तरीका बहुत ही असान है milk या पानी के साथ एक scoop दाल दो शेकर में mix कर लो बहुत अच्छी mixability है तो यह protein pro hydrolast enzyme technology के साथ आता है basically यह जो technology है यह इसको differ करती है कोई भी product से आपकी body के हर एक पार्ट तक पहुचता है अच्छे जबजब होता है आपकी body में जो help करता है आपकी lean muscle building में link आ रहा होगा description में जाके purchase कर लो premium gold weight protein by big muscle nutrition और अपनी life को transform करो यह है हमारी देश की राजदानी नई दिल्ली और आज मैं नई दिल्ली से जा रहा हूं Bangalore लगभग 34 घंटे का सफर है यह 34 घंडे बाद हम पहुचेंगे करनाड़का की राजदानी Bangalore में जो कि इंडिया का IT hub भी माना जाता है बेंगलूरू बेंगलूरू बोल लो या Bangalore बोल लो पुराने लोग Bangalore ही कहेंगे वो बदलते नहीं और नई जनरेशन बेंगलूरू बोलती है मैं आ जाता हूँ दो घंडा पहले जो कि मेरी आदत शुरू से है जल्दी पहुचने की और जाते साथ सीधा लाउंज में जाता हूँ क्रिबिंग से हटके मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहां पे स्नाइक बार भी होता है और चाई के अच्छे अच्छे ऑप्शन्स होते हैं क्योंकि धंडी आ गई है तो चाई के बिना काम चलने वाला है नहीं मैं ले देता हूँ एक छोटी सी चुसकी चाहे की इस जर्नी से पहले और भाई मजा आ जाती है छे महिने बार ट्रावल कर रहा हूँ बहुत एक्साइटीड हूँ अभी काफी थंड है तुवर्स नॉर्थ ऑफ इंडिया साउथ में होगी मतलब गर्मी थोड़ी सी पर बैंगलोर वैदर आज यू नो हमेशा अच्छा ही रहता है लाउंच का एक्सपीरिंस बढ़िया था सिर्फ बातरूम चोड़के और बैठने की जगा भी थी मैंने पेकिया लगभग 10 रुपे बैठने का एक घंडे के लिए दिली से अगर है 2000 तो आप से लेगा 4000 तो अंदर आपी मेरी नजर पढ़ती है मेरी सीट पर तुकि उतनी फैंसी तो नहीं होती 6000 के साब से पर फिर भी दिखाना मेरा फर्ज होता है यह है मेरी सीट अगले दो दिन तक तो मेरी सीट है आरे सीट मेरी हुई नहीं कंफर्म लेकिन यही तो है ट्रावलिंग का मज़ा बहुत दिनों बाद में ट्रावल कर रहा हूं तो इसलिए मुझे और सोने का दिल भी नहीं है उतना ट्रें जरनी आप बहुत महीनों बाद देख रहे हो मेक इट काउंट और आ यह क्या दो हुक से ही लटके रहते हैं नजाने कब यह गिर जाएं अगले दिन की धूप तो रोकने में कामिया भी रहते हैं वाशूम की हालत ठीक ही है अभी अभी साफ किया है वनना गंदा था काफी इन स्मेल बहुत गंदी है तो ट्रीन हमारी निकल चुकी है पर कोई आया नहीं है सीट के अलावा ब्लैंकेट्स भी होती है जो कि और रखी रहती है के लावा हमारा खाना रहता है जिसके लिए मैं सबसाद एक्साइड़ रहता हूं और यह है हमारा खुबसूरत सा वाश बेसिन और वाशूम कल सुब और तब दे रहे है तो मेरी दूसरी आरेस है उसमें आग्रा से आएंगे पैंगलवर तक जाएंगे शुक्ता मैं खुश हो रहा था मुझे नहीं होना जिए क्योंकि अभी जो है मामला तोड़ा टाइट है हलाकि अगर आरेसी में जा रहे हो तो खाना मिलता है प्रीन में आ जो जो रहा है और मुझे थर्ण लग रही है यह बहन के नौए गोट टूनो कि हवारे है यहां से बतलब बस यह टूटा नहीं है का राकी तो चिपका हुआ है कर दो बहुंवा यहाँ खुआ खुआ है STYCH तो मैं कहां पीछे अटने वाला था, ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं, जिनका जिक्र भी मैंने अपने व्लॉग में कभी नहीं किया, लेकिन ये उन में से हैं, जिनका जिक्र करना तो भाई बनता ही था कोडिं सीख को से उट जिक्र जो तो दें कहते हैं, जिनका बैख लग गया था इनके कॉलेच में उसके बाद में उनने अपने पार भी नहीं नहीं पार प्रू नहीं सेख के जोब लें़ें के लिए, पर याषिक से इवाद टेक्महindruck सेंडे को स्टीक किया, और भाई प्लेस स स्मॉल कंपनी हां इन स्मॉल कंपनी बट दाट वस एक्सिलेंट फॉर हिम क्योंकि उस ने उनकी लाइफ चेंज कर दी एक्षा रहता है क्योंकि स्टार्ट आप में आगे चल के बहुत जादा एक प्राइवर्टी विलती है दिखने में तो पड़ी आया है भाई आधा बह रहा है इसको आधा ये इस पनी तो दिख नहीं रहा है ग्रेवी दिख रही है पर चाइद पनीर है आलू बीन वेल नाव इस टाइम तो हाव फूड बट इसमें नमक नहीं होता है तो बिना नमक वाला खाना खाके मैं सुनता हूँ साउंड एफेक्ट इस छोटे से बच्चे का सुबाई यहां से पूरी हवा आरी है करें तो चुटा हुए है हवा अंदर आ रही है तर आपको बंच यह देख लो यारी अवा अंदर आ रही है यहां से कुछ करो अपका तर अथे पिकड़न नमर आपका पौर्टी वढ़र घंटा लगरे इसके लिए टेप लगार के लगारे है सफुए एक चीज़ बढ़ी हुई कि वहनोंन ने एक्सेप्ट किया कि पूरा लीके जएदर भार की हवा आज अरिये पूरी अंदर accept किया that was important by the way IRCTC पे जाके आप अगर ये complain करते हो कि seat खराब थी या faulty तूटी हुई थी तो आपको refund भी मिल जाता है वहां से अब आ रहा है सर वहां से यहां से इससे रुकेगा नहीं बट बैंगलोर जाके न इसको पूरा कवर इसको चेंज कर रहा है अगरा आते ही थंड का एहसास जो होता है थोड़ा बढ़ जाता है और यह इतना सारा रश देखके मुझे लगता है ना जाने ही लोग कहां ही जा रहे होंगे मैं आ जाता हूं अंदर और यह ब्लैंकेट ओड़के थोड़ा सोने की कोशिश करता हूं लेकिन उसी वक्त पैंट भी हम है नापपुर में इसका टाइमिंग यहां आने का थोड़ा चेंज हो गया है और I think हम 20 फिर्ट बिको रहे हैं, नाष्टा मैंने कर लिया था, तो में को लगा कि मैं हर चीज क्या देखाऊ आपको, अभी-kभी खुद भी इन्जॉय कले रहे हैं, नाष्टे में कुछ डिफरेंट नहीं था, मतलब वही सब पुरानी सीजे, कटलेट और एक, ओमलेट वग सब्सक्राइब तो मतलब अगर आप सोच रहे हैं, ये क्या है, नापपुर के फेमिस फेमिस ओरेंज इस क्वाओ्टेटर है इस बाम प्रेंज़र उाचे वगरे, कि अदो मतलब वहाईवर हैं, मेंअ हैं, कि भी एक पर ग अच्हाइए तो मैं सोने की कोशिश तो जरूर करता हूं लिकिन ऐसा संभव हो नहीं पाता है क्योंकि जो बच्चे होते हैं, वो मन के होते हैं बहुत ही सच्चे और अपनी सच्चाई को मुझ से निकालने में होते हैं बहुत ही एक्सपर्ट तो बस इसी कुछ कारण की वज़े से मेरा दिन पूरा ऐसे ही निकल जाता है बच्चों की आवाज सुनते सुनते तो बलहर्शा में आ गया है, सोते हुए जाया पहने खाया तो नहीं है, ब्रेक्फस्ट पगए पहने किया नहीं उतना तो बलहर्शा जो है वो आउटर है महराष्ट्र का यहां से हम साउथ एंटर करेंगे, नेक्स्ट टॉप इस काजी पेट, तीन घंटे बाद आएगा रेलो फाइ आप से करना पड़ता है, क्या खाना ओडर्स पूट्रॉट्रक्स प्रेशा प्रशा प्रेशा यहां थाप दिधा तो ए खाना फूरी घर की याद दिलाता है, ठ्रेन का खाना मैं सच कहूं, आपको लगे गई नहीं कि आप बहार खा रहे हो, अगर वो फ्रेश तो जिसका कि यह बहुत बढ़िया था तो यह हमारे स्नाक्स कंपनियां बदलती रहती है यह है वाइट बेट कोई सैंविच तो अभी हम आ गए है क्याजी पेट यहां पे हलकी हलकी गर्मी लग रही है पर फिर भी मौसम अच्छा ही है काफी सुहाना मौसम है समझ भी आया भ कोई नमखीन है गरम-गरम समोसा टीकिट स्वीट सैंडविच जो की काफी मतलब फ्रेश लग रहा है असाथ में केचप तो कैजी बिट में ना काफी लोग चले गाए बट सारे जो दिल्ली से आये थे बहुत सारे दोस्त बने एक दूसरे के और दोस्ती बज़ वही तक रह और इसमें भी मीट पाउडर भी दाल दूगा जिंजर टी है टीस्ट बढ़िया रहता है इसका है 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 यहां पर ना पूरी ट्रें घाली होने वाली है और भर भी जाएगी तो मेरे को तो सिरफ चलने से मतलब है भाई वो करने से मतलब है बैठे बैठे पूरी पीट अकड़ चुकी है अशीश भाई ने चाय पिलाई मुझे और खुद भी ली एक्चुली इसका कलर बड़ा अच्छा लग रहा है तो यह देख की हमने चाय लिये वैसे तो आपको पता है कैसी चाय मिलती है और भी शाम का मौल हो रहा है और लग भग इतना ताइम होगा वो निकले होगे आई थिक अल्मुस्ट 24 A ओने बाला है और सच्प्रमकोरा बॉक करने का बहुत मन कर रहा है दिनुक्त पीट अकड़ चुकी है पूरी बैठे पैठे शुगा से अल्मुस्ट 12 A फो ने 11 A फो यह एक्ड़ाज होगे इन यह यह चेंड पुलिंग कर दी अक्चुली यह आई लेट और निकल रही थी लाइक विदिन 5-10 मिनिट कभी स्टॉप नहीं है वैसे तो 15 मिट का होता है लेकिन अभी क्योंकि लेट आई तो बस पांस मिट में चल पड़ी इस ली हो सकता है कि लोग भाहर चले गए हो सोचके कि भ मेरे सोथे वक्त प्रॉब्लम होगी तो देखते हैं भाई लास मील का है सो अभी तक हम कुछ दो डिनर आ चुके हैं एक ब्रेकफास्ट एक लंच और एक सनाक टूटल छे मील आई हैं कल सुबह कुछ नी पूछने वाले बोलेंगे टाटा पाइब और यह है मेरा कूप कैप यह आलुकीब सबजी अब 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 आप अब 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 और ऊपर देखके आपको लगेगा जी शुबह ओने वाली है पर इस अल क्लाउट है पुरे बादल है ऊबर कि अदि ट्रेंट शुबहिए और भाई हम टाइंग से आगए विकोज बहार ना अंदर रश जाता और आधी ट्रेंट रही है भाई आदे गंटे बिफोर आ गायें कम से कम मतलब जो सपीड हो गई है अपड़ेड हो गये इस रूट पे इसलिए बिफोर आ गई है वही में क झाल झाल